Hello champions, welcome to Career Adda, the numeric helper. We are here again for you to overcome your fear regarding numericals in physics. Okay, तो जैसा कि ग्रेविटेशनल चैप्टर से हम H C Verma, Shri H C Verma ji के बुक से हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो यहाँ पे भी हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो पेन और कॉपी उठा लो बच्चों और मेरे साथ करना स्टार्ट कर दो। Okay, so let's start. Okay, question number one. Question number one क्या कहता है? <clears throat> क्वेश्चन वन नंबर वन कहता है, हम्म, एक मस्त वाला क्वेश्चन करवाता हूँ बच्चों आपको। A ball is dropped from some height. A ball is dropped from some height. It moves through a distance of 24.5 meter in the last second before hitting the ground. <coughs> Find the height from which it was dropped. तो हाइट हमको फाइंड आउट करना है, तो let height be x meter. हमने हाइट को कितना एज्यूम कर लिया, x मीटर एज्यूम कर लिया। अभी क्या बोल रहा है, it moves through a distance of 24.5 meter in the last second before hitting the ground. Ground को हिट करने से पहले उसने क्या किया, twenty four, 24.5 मीटर डिस्टेंस पे वो क्या हो गया, टर्न हो गया, है ना, मूव कर गया। तो सबसे पहले हम हाइट फाइंड आउट कर लेते हैं कि कितने हाइट से उसको क्या किया गया है, ड्रॉप किया गया है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, चलो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या होता है, S is equal to U T minus, drop कर रहे हैं मतलब प्लस लगेगा, plus half G T square. ठीक है, अब ना तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी दी हुई है और ना ही उसका क्या दिया हुआ है, टी की वैल्यू दी हुई है। पर इनिशियल वेलोसिटी ड्रॉप के कंडीशन में क्या होता है, u is equal to zero होता है। तो ये वाला टर्म आपका क्या हो गया, जीरो। तो s is equal to half into nine point eight T square. तो इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, 4.9। तो s is equal to, s की जगह हमने क्या एज्यूम किया था, x एज्यूम किया था, तो x is equal to आपको यहाँ पे मिल गया 4.9 टी स्क्वायर। ठीक है, ये इसकी हाइट मिल गई हमको बच्चों, समझ में आ रहा। अब क्या करना है, लास्ट सेकंड में वो क्या कर रहा है, मूव कर जा रहा है। ठीक है, तो लास्ट सेकंड के लिए जैसे मान लो 10 सेकंड टोटल ट्रेवल करता है, ठीक है, 10 सेकंड उसको लगता है, उसका ट्रेवलिंग का टाइम कितना है, 10 सेकंड्स है। तो टोटल ट्रेवलिंग वो 10 सेकंड्स कर रहा है, तो लास्ट सेकंड जब मैं बोलूंगा तो आप क्या बोलोगे, nine minus, sorry ten minus one, है ना। लास्ट सेकंड उसका कौन सा हो जाएगा, टेन माइनस वन वाला, मतलब टोटल टेन कर रहा है, ten minus nine, sorry ten minus nine, total ten कर रहा है, मतलब वन टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव, ऐसे करके अप टू टेन तक चल रहा है, नाइन एंड टेन। तो मुझे नाइन और टेन के बीच का वाला जो टाइम है उसके लिए फाइंड आउट करना है, तो मैं टेन में से क्या करूँगा, नाइन को माइनस करूँगा, तो मेरे को लास्ट सेकंड मिलेगा। तो मुझे टाइमिंग तो यहाँ पे नहीं पता है टोटल कितना लग रहा है, टोटल हमने एज्यूम किया टी टाइमिंग। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, लास्ट सेकंड के लिए क्या हो जाएगा, x is equal to nth time के लिए x is equal to four point nine t minus one का होल स्क्वायर। समझ में आया? लास्ट सेकंड के लिए मैं क्या करूंगा, t minus one का होल स्क्वायर कर दूंगा, इसको इक्वेशन नंबर क्या कर देंगे, टू दे देंगे, है ना। इक्वेशन वन एंड टू मिल गया। अब मैं क्या करूं, इन दोनों इक्वेशन को मैं क्या कर दूं, equation one minus equation two अगर हम कर लेते हैं तो x minus x, इसको मैं एक्स वन लिख लूँ, एक्स एन एथ को मैं एक्स वन लिख लेता हूँ, ठीक है, is equal to four point nine t square minus four point nine t minus one का होल स्क्वायर। अब ये देखो ये कौन सा डिस्टेंस है, x minus x x one वाला डिस्टेंस कौन सा हुआ, वो बोल रहा था कि लास्ट सेकंड में, क्वेश्चन में क्या बोला, लास्ट सेकंड में वो क्या करता है, उतना डिस्टेंस मूव कर जाता है, कितना, twenty four point five, twenty four point five ही है ना, ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव मीटर वो क्या कर जाता है, मूव कर जाता है। तो x माइनस एक्स वन की जगह मैं क्या करूँगा, ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव हमको गिवन है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं बच्चों, फोर पॉइंट नाइन टी स्क्वायर, इसको जब सॉल्व करोगे तो four point nine t square minus में a square plus b square मतलब minus four point nine into one का स्क्वायर वन, है ना, माइनस टू ए बी मतलब plus minus minus plus two a b, two into t, b की वैल्यू वन है और यहाँ पे फोर पॉइंट नाइन, क्लियर। तो देखो four point nine four point nine t square cancel out हो जाएगा, twenty four point five plus four point nine इधर आके क्या हो जाएगा, ये वाला ऐड हो जाएगा, उधर कितना हो जाएगा नाइन पॉइंट एट इंटू टी। अब टी की वैल्यू हमको फाइंड आउट करना है तो इसको पहले ऐड करेंगे, nine plus five fourteen, one carry, one plus four five four nine, twenty nine point four divided by nine point eight, three जा जाएगा क्या, थ्री जा करके देखो, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, हाँ ये थ्री जा चला जाएगा, तो टी इज इक्वल टू कितना आ गया, थ्री सेकेंड्स आ गया। अब हमको हाइट फाइंड आउट करना है तो x is equal to यहाँ पे पुट कर दो फोर पॉइंट नाइन इंटू थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, नाइन नाइन जा एटी वन, एट कैरी नाइन, नाइन फोर जा thirty six, thirty six plus eight कितना होगा फोर्टी फोर पॉइंट वन मीटर। ये हमारा आंसर। इतनी हाइट उसने क्या की, ट्रेवल की। क्वेश्चन समझ में आ रहा है बच्चों? मजा आया क्वेश्चन सॉल्व करने में? ऐसे क्वेश्चंस मैंने शायद पहले भी सॉल्व करवाया है आपको, पर एक बार और फिर करवा दिया। क्लियर है?
क्लियर है? आगे बढ़े, अच्छे क्वेश्चंस उठाऊं मैं अब, पक्का पक्का आगे बढ़ूं? चलो अच्छे क्वेश्चंस उठाते हैं। हाँ सर अच्छे क्वेश्चंस उठाओ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है, three balls A B and C are kept in a straight line. एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, यहाँ पे ए बी सी तीनों क्या है रखे हुए हैं, किस तरह से रखे हुए हैं वो भी हमको देखना पड़ेगा ड्रॉ करने से पहले। The separation between A and C is one metre, A and C is one metre and B is placed at the mid point between them.
तो यहाँ पे मैं ए एंड सी इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, वन मीटर। यहाँ पे मैंने बी रखा मिड पॉइंट पे, मिड पॉइंट पे रखा मतलब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना हुआ 0.5, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना हुआ 0.5।
ठीक है, 0.5 0.5। The masses of A B C
R, तीनों के मासेस गिवन है, इसका 100 ग्राम, इसका 200 ग्राम और इसका 300 ग्राम, तीनों का मासेस गिवन है हमको।
चलो ये भी ठीक है। Respectively find the net gravitational force on,
अब net gravitational force find out करना है ऑन, फर्स्ट बोल रहा है ए, सेकंड बोल रहा है बी, थर्ड बोल रहा है सी, तीनों पे फाइंड आउट करना है हमको, तीनों पे net gravitational force find out करना है। तो सबसे पहले ए पे net gravitational force find out करते हैं, ठीक है। ए पे किसके किसके कारण लगेगा, बी और सी के कारण ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा,
है ना। ए पे किसके किसके कारण लगेगा, बी और सी के कारण लगेगा।
तो बी और सी, बी जो है बी के कारण ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, उसका डायरेक्शन भी इसी साइड, सी के कारण लगेगा तो उसका डायरेक्शन भी इसी साइड, दोनों का डायरेक्शन सेम है, मतलब नेट फोर्स जीरो होगा क्या, नहीं होगा। तो नेट फोर्स जब निकालोगे तो F due to B on A plus F due to C on A, ठीक है। फॉर्मूला लगा दो, G M one M two divided by R square plus G M one M two divided by R square, ये होता है फॉर्मूला। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो एम वन, एम वन जो है, एम वन मतलब ए और ये बी है ना, ये ए बी और ये ए सी, ये हो जाएगा ए और ये बी सी। तो देखो क्या क्या कॉमन निकल जाएगा, जी एम ए ये कॉमन निकल जाएगा, तो ब्रैकेट में क्या बच जाएगा, M B divided by R A B का स्क्वायर। एम बी कितना है, एम बी हमारा है 200 ग्राम, एम बी हमारा है कितना 200 ग्राम। या मैं पहले लिख दूं वैल्यू सब एक साथ पुट करेंगे, ठीक है। कितना आ जाएगा, M B divided by R A B square plus प्लस इसमें से M C, M C divided by R A C square, ये फॉर्मूला लग जाएगा। जी की वैल्यू पुट कर दो, जी की वैल्यू कितनी होती है, जी की वैल्यू होती है F net is equal to, G की वैल्यू होती है six point seven into ten to the power minus eleven, है ना। एम ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, हंड्रेड ग्राम, हंड्रेड ग्राम को के जी में कन्वर्ट कर दो तो थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। एम बी की वैल्यू टू हंड्रेड ग्राम, तो इसको भी थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। R A B, R A B, A और बी के बीच का डिस्टेंस कितना है, zero point five, zero point five का square plus M C, M C की वैल्यू कितनी है थ्री हंड्रेड ग्राम, इसमें भी थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। और ए सी की वैल्यू कितनी है वन मीटर, तो वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, ठीक है। अब सॉल्व करो, zero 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 cancel out, zero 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 cancel out, zero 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 cancel out, ठीक है, ओके। यहाँ पे six point seven into ten to the power minus eleven, ये देखो ये टेन ऊपर जाके माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ बच्चों, क्लियर है। एक मैं सॉल्व करूँगा, बाकी दो आपको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है आपको दिमाग लगाना है। अब उसके बाद zero point five, two by ten, इसको फाइव, फाइव बाय टेन लिख सकते हैं, तो फाइव का स्क्वायर कितना होगा twenty five into ten to the power minus one, मतलब ten to the power minus two, ऊपर जाके क्या हो जाएगा, और ये थ्री बाय टेन, ठीक है। तो ये six point seven into ten to the power minus twelve, one by ten, one by ten common निकाल लूँगा तो ये टेन हज़ार हो जाएगा, ये टेन टू the power two ऊपर चला जाएगा तो two hundred divided by twenty five हो जाएगा, और ये थ्री हो जाएगा। इधर वन बाय टेन हमने कॉमन निकाल लिया था ना, तो ये क्या हो जाएगा एट जा। तो अब ये देखो ये zero again six point seven into ten to the power minus thirteen हो जाएगा, और into eight plus three eleven, eleven से जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, सेवन कैरी, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स प्लस सेवन कितना होता है सेवेंटी थ्री, तो seventy three point seven into ten to the power minus thirteen newton. तो इसको आप क्या कर सकते हो seven point three seven into ten to the power, एक हमने इसको दे दिया तो माइनस ट्वेल्व न्यूटन, ये हमारा आंसर आ गया। क्लियर है। तो ऐसे ही आपको बी के लिए भी सॉल्व करना, ऑन बी, बी के किसके किसके कारण लगेगा, एक तो ए की तरफ लगेगा और एक सी की तरफ लगेगा, दोनों अपोजिट डायरेक्शन है, तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा क्या? नहीं, जरूरी नहीं है, नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, हमने उसकी पोजीशन थोड़ी ना फिक्स की है, पोजीशन के अनुसार वहाँ पे क्या होता है नेट फोर्स जीरो होता है। तो वहाँ पे मिड पॉइंट बोल दिया है, तो इधर का देखो मास ज़्यादा है, इधर का मास कम है, तो इधर पे क्या होगा, अच्छा इसका डायरेक्शन भी बताना पड़ेगा आपको। तो seven point three seven into ten point minus twelve किस तरफ होगा, टुवर्ड्स सी।
टुवर्ड्स सी। तो बी पे देखो, बी पे अगर ऐसी फाइंड आउट करना पड़ेगा, एक इधर ए की तरफ और एक सी की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो जब ए की तरफ जाएगा तो 100 ग्राम छोटा है एज कंपेयर टू 300 ग्राम, तो जिधर मास ज़्यादा उधर ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा, तो बी पे भी क्या होगा, टुवर्ड्स सी की तरफ लगेगा नेट फोर्स, ठीक है। वैसे ही ऑन सी फाइंड आउट करना है, तो ऑन सी देखो ए के कारण इधर, बी के कारण भी इधर, तो किस तरफ जाएगा, टुवर्ड्स ए हो जाएगा, तो उन दोनों में ऐड हो जाएगा। क्लियर है। ऑन सी निकालोगे तो फिर से ऐसे ही ऐड करना पड़ेगा, ऑन बी निकालोगे तो आपको माइनस करना पड़ेगा क्योंकि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में। क्लियर है बच्चों? तो नोट कर लो, नोट करना चाहें तो आप ऑन बी और ऑन सी के लिए आप सॉल्व करके क्या करेंगे, कमेंट करेंगे आंसर, ठीक है। मजा आ रहा है बच्चों, धनाधन एच सी वर्मा जी की बुक से क्वेश्चंस आपके पास आ रहे हैं धड़ाधड़ धड़ाधड़। Next question number three, question number three क्या कहता है बच्चों? क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है a particle of mass m1 is kept at x is equal to zero। एक पार्टिकल है मास m1 का, तो यहाँ पे मैं x axis बना देता हूँ, x is equal to zero पे m1, उसके बाद क्या बोल रहा है, x is equal to d पे, यहाँ पे x is equal to d ले लेते हैं, यहाँ पे m2, उसके बाद बोल रहा है when a third particle in is kept at x is equal to d by 4, x is equal to d by 4, तो x is equal to d by 4 यहाँ पे मैं ले लेता हूँ d by 4, third particle, उसका मास हमने ले लिया m डैश, ठीक है, रख दिया उसको। अब क्या होगा, अब आपसे पूछ रहा है it experiences no net gravitational force due to the two particles. अब बोल रहा है कि नो नेट ग्रेविटेशनल फोर्स, यहाँ पे नेट ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो आ, फील नहीं कर रहा है, नेट ग्रेविटेशनल फोर्स जो है उस पर क्या कर रहा है, अप्लाई नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है मतलब नेट फोर्स जो है वो क्या हो रहा है, जीरो मिल रहा है। ये जो पार्टिकल है बच्चों एम डैश जिसका मास हमने एज्यूम किया है, वो क्वेश्चन में बोल रहा है कि इन दोनों एम वन और एम टू के कारण इस पर कोई नेट फोर्स नहीं लग रहा है, नेट ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लग रहा है। तो नहीं लग रहा है मतलब नेट फोर्स हमको क्या लेना है, जीरो लेना है। क्लियर? ठीक है, नेट फोर्स जीरो मतलब दोनों फोर्सेस क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो ये देखो इसके कारण एम वन के कारण मैं एफ वन ले लेता हूँ, एम टू के कारण मैं एफ टू ले लेता हूँ, तो F one is equal to क्या हो जाएगा, अगेन एफ टू हो जाएगा। ठीक, अब इसको सॉल्व करते हैं जी, ये देखो एम वन, अच्छा फाइंड आउट क्या करना है बच्चों इसमें, M two by M one का रेशियो फाइंड आउट करना है, M two by M one इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलो फाइंड आउट करते हैं। M one M dash divided by R square, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी बाय फोर है ना, D by four minus zero. चलो ऐसे करके सॉल्व करो,
Is equal to F two की वैल्यू कितनी है, एफ टू की value G M two M dash divided by D minus क्या लिखेंगे, D minus D by four का होल स्क्वायर। क्या क्या कैंसिल आउट हो गया, M dash M dash cancel out हो गया, जी जी कैंसिल आउट हो गया, बच गया क्या M one, D by four minus zero कितना हो जाएगा, डी बाय फोर का होल स्क्वायर हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? होगा सर, बिल्कुल होगा। तो डी बाय फोर का होल स्क्वायर यहाँ पे लिख दो, इसको भी कैंसिल आउट कर देंगे हम। देखिए यहाँ पे एम टू, यहाँ पे देखो फोर डी माइनस डी, तो थ्री थ्री डी बाय फोर होगा, तो थ्री का स्क्वायर और डी बाय फोर का स्क्वायर अलग लिख देते हैं, तो इससे क्या हो जाएगा, ये और ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा। ये समझ में आया बच्चों कैसे आया? Four D four D minus D that is three D by four, इसको जब सॉल्व करेंगे कितना आएगा, three D by four, three D by four का होल स्क्वायर। तो मैं देखो थ्री स्क्वायर अलग लिख सकता हूँ और डी बाय फोर का स्क्वायर अलग लिख सकता हूँ, तो देखो ये कैंसिल आउट हो गया। अब हमको M two by M one find out करना है, तो एम वन को इधर ले जाओ और ये थ्री स्क्वायर इधर आ जाएगा, तो थ्री स्क्वायर कितना होता है नाइन, तो इसकी वैल्यू होगी नाइन। समझ में आया बच्चों? मस्त क्वेश्चन था। Question number
four, question number four क्या कहता है, two particles of mass 200 gram each, दो पार्टिकल है, दोनों का मास जो है वो सेम है, are placed at a separation of
ten centimetre. इसका भी मास 200 ग्राम है, इसका भी मास 200 ग्राम है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, 10 centimetre.
Separation of 10 centimetre. Assume that the only forces acting on them are due to their gravitational attraction. Find the acceleration of each when they are allowed to move.
अब इन दोनों पे लगने वाला जो फोर्स है उसने बोला है अज्यूम करो कि सिर्फ और सिर्फ कौन सा फोर्स लग रहा है, दोनों पे ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, ठीक है। दोनों पे कौन सा फोर्स लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। इसके कारण इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स, इसके कारण इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स। अब देखो दोनों का मास सेम है, दोनों का डिस्टेंस सेम है, तो सब चीज़ क्या हो जाएगा, दोनों को लगने वाला जो फोर्स है एक दूसरे के ऊपर वो इक्वल हो जाएगा। तो मैं पहले फोर्स फाइंड आउट कर लेता हूँ। तो फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स के formula G M one M two divided by R square. तो F is equal to G की वैल्यू कितनी होती है, six point seven into ten to the power minus eleven, ये टू हंड्रेड ग्राम, ये ये भी two hundred gram divided by R square. ये क्या करो आप, किसी पे कोई सा भी, इस पे भी वही फोर्स लगेगा, इस पे भी वही फोर्स लगेगा, दोनों पे सेम ही फोर्स लगेगा ना, तो हम कोई सा भी फोर्स फाइंड आउट कर लें। अब देखो 200 ग्राम है तो ये थाउजेंड, ये भी thousand, zero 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 cancel out. Ten का स्क्वायर, टेन सेंटीमीटर बोला है ना, तो इसको मीटर में चेंज करना पड़ेगा, ten into ten to the power minus two whole square, ठीक है।
F is equal to six point seven into ten to the power minus eleven into two two जा फोर, यहाँ पे कितना आएगा हंड्रेड। अच्छा देखो ten into ten power minus two कितना हो जाएगा, ten to the power minus one हो जाएगा, टेन पावर माइनस वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ten to the power minus two, और ये हंड्रेड, तो टेन पावर माइनस टू और ये हंड्रेड कैंसल आउट, ठीक है, बच गया क्या आपका, फोर से इसको मल्टीप्लाई कर दो तो फोर सेवन जा twenty eight, two carry, four six जा twenty four, twenty six, twenty six point eight into ten to the power minus eleven newton. अब ये बोल रहा है कि ये दोनों अबाउट टू मूव हो गए हैं, मतलब मूव होने वाले, तब इनका एक्सेलरेशन क्या होगा, तो F is equal to आप क्या लगा देंगे, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, acceleration is equal to F by M, force upon mass. तो acceleration is equal to force कितना है, twenty six point eight into ten to the power minus eleven newton. Check कर लो बच्चों सही किया होंगे नहीं, टू कैरी फोर सिक्स twenty four plus two twenty six, ठीक है, कुछ गलत हो गया होगा तो आप लोग करेक्शन कर लेना, मेथड सही है बच्चों, ठीक है। मास कितना है, हम्म, किसी एक का, दोनों का ही एक्सेलरेशन सेम होगा क्योंकि दोनों का मास सेम है, दोनों पे लगने वाला फोर्स भी सेम है, तो किसी एक का फाइंड आउट कर लो आप तो दोनों का सेम होगा। तो 200 ग्राम, 200 डिवाइडेड बाय 1000, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कैंसिल आउट, ये टेन ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए इज इक्वल टू, इसको कैंसिल आउट करो, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, तो thirteen point four into ten to the power minus ten हो जाएगा क्योंकि ये टेन ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, one point three four into ten to the power minus nine metre per second square. ये है आंसर। क्लियर है बच्चों, समझ में आया? चलो one more question for you,
this is the last question for this lecture. Lecture क्या है? A particle weighs 120 newton on the surface of the earth at
earth पे वेट ऑन अर्थ गिवन है हमको, कितना गिवन है 120 न्यूटन,
ठीक है। अब बोल रहा है कि at what height above the earth surface will its weight be 30 newton.
कितनी हाइट पे इसका वेट जो है वो कितना होगा, 30 न्यूटन शो करेगा।
जब
रेडियस ऑफ अर्थ गिवन है 6400 किलोमीटर, कितनी हाइट पे, तो फॉर्मूला लगा दो। क्या फॉर्मूला लगाएंगे वेट का, वेट का फॉर्मूला क्या होता है, M G R E divided by R E plus H whole square. अगर आपने इसको फॉर्मूला का डेरिवेशन नहीं देखा बच्चों तो फिर मेरा पिछला लेक्चर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उसमें मैंने बताया है कि वेट का फॉर्मूला ये होता है एच हाइट के लिए।
तो weight on earth, weight on earth मतलब इस mg की वैल्यू कितनी होगी, 120। वेट ऑन हाइट, हाइट पे कितना है 30, तो ये 30 हो जाएगा। आर ई, आर ई की वैल्यू हमको गिवन है, इसको अभी मत पुट करो, इसको ऐसे ही सॉल्व करो। तो देखो 31 जा 34 जा, तो ये हो जाएगा one by four is equal to R E by R E plus H whole square. अगर ये फार्मूला नहीं पता होता बच्चों तो सबसे पहले आपको जी फाइंड आउट करना पड़ता है एच हाइट पे, फिर जी फाइंड आउट करके वेट फाइंड आउट करते हैं एम इंटू जी करके, तो वो थोड़ा सा लेंथी हो जाता है। अगर आपको शॉर्ट में और जल्दी सॉल्व करना है तो आपको ये फॉर्मूला थोड़ा सा माइंड में बैठाना पड़ेगा, ठीक है। रटने की जरूरत नहीं बच्चों, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ऑटोमेटिक आपके दिमाग में स्टोर हो जाता है फॉर्मूला। दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर दो, स्क्वायर रूट करोगे तो ये वन बाय टू, इधर क्या मिलेगा R E by R E plus H, cross multiply कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो R E plus H is equal to two R E, ये आर ई उधर जाके माइनस हो जाएगा तो एच इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा आर ई। मतलब जितना उसका रेडियस है अर्थ का उतना ही वो ऊपर की तरफ जाएगा, है ना, उतना ही वो अर्थ सरफेस से ऊपर की तरफ जाएगा। मतलब यहाँ से देखो ये 6400 किलोमीटर इसका रेडियस है, तो और ऊपर कितना जाएगा 6400 किलोमीटर ऊपर, ठीक है, ये बोल रहा है क्वेश्चन। तब इसका वेट 120 न्यूटन से कितना हो जाएगा 30 न्यूटन हो जाएगा। क्लियर है? और ऑब्वियसली हमको पता भी है कि जैसे जैसे हाइट ऊपर हर सरफेस हम ऊपर जाते जाते हैं वैसे वैसे जी की वैल्यू क्या हो जाती है, लो होते जाती है, कम होते जाती है। तो जी की वैल्यू कम हो गई मतलब वेट भी क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। ओके चैंपियंस, तो प्रैक्टिस करते रहो, डाउट्स निकालते रहो और भेजते रहो। Bye bye, take care, see in the next lecture.